लास्ट वीडियो में मैंने आपको टैली को डवलपर मोड में खोलने के दो तरीके बताए थे आज मैं आपको तीसरा तरीका बताऊंगा जो सबसे इजी है तो डवलपर मोड में खोलने का फैदा भी मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताए था कि इससे आप customization कर सकते हैं टेली के अंदर तो तीसरा तरीका ये है कि आपको जो टेली का icon है उसके उपर properties के अंदर जाना है और properties के अंदर जो target होता है उस target में जो लिखा हुआ है इसके अंदर last में आपको लिखना है inverted commerce के बाद space दे करके आपको लिखना है slash के बाद devmode इतना लिखना है वागी कुछ नहीं करना ओके करना है अब आप जब इसको खोलेंगे तो आपका टेली डेरेक्ट in developer mode में ही open होगा तो last video में हमने discuss कर लिया था कि developer mode में हम fields के नाम चेक कर सकते हैं देख सकते हैं और उसमें customize कर सकते हैं लेकिन मैंने customize करना आपको नहीं सिखाया था जो आज मैं इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ हम voucher के अंदर जाएंगे और यहां जो screen open हो रही है इसके अंदर कुछ field के नाम बता करेंगे और उनके अंदर कुछ change करेंगे आज के इस वीडियो में तो सबसे पहले मैं यहां जाता हूँ मेरा cursor को लेकर के तो इसका field का नाम है ACLS fixed laser इसके अंदर हम चाते हैं कि हमेशा case लिखा हुआ है ठीक है दूसरा है जो हमारे narration है narration के अंदर हमेशा आसान solution लिखा हुआ है यह दो काम हम करेंगे तो उसके लिए हमें क्या करना होगा इसके लिए आपको tele developer open करना होगा अब आप कोई editor open नहीं कर सकते हैं आपको tele developer ही open करना होगा ठीक है उसके बाद आपको press करना है Ctrl J Ctrl J के बाद यहां चूज करना है आपको field ठीक है field के बाद हमने field के नाम note किये थे अगर नई note करिये तो दोबारा note कर लेते हैं यहां cursor को लाएंगे ACLX Fixed Leisure ACLX Fixed Leisure यह field का नाम है अब हम यहां लिखेंगे ACLX Fixed Leisure यह आपका आगया है इसके बाद go पर click करेंगे और go पर click करने से आपके इसकी original जो definition है वो आ जाएगी अब इस definition के अंदर हम change करेंगे और change करने से हम जो चारे हैं वो हो जाएगा तो इस definition को सबसे पहले हम copy कर लेते हैं क्योंकि हमें इसको change करना है और copy करने के बाद हम एक नई file खोल लेते हैं इसके अंदर हम coding करेंगे तो हम निया desktop पे एक file बना लेते हैं demo उसके बाद हम यहाँ इसको paste कर देते हैं ठीक है अब हमें इसको edit करना है तो edit करने के लिए हम hash लगा देते हैं यह मैं already पता चुका हूँ और हमें cash लिखना है तो इसके लिए हमें set edge ढूड़ना पड़ेगा यहां set edge है यह line है इस line के अंदर हम change कर देते हैं बाकी line के हमें जरुत नहीं है तो बाकी को हम delete कर देते हैं आगर आप रखते भी हैं तो कोई फरक नहीं पड़ता है तो मैं तो delete कर रहा हूँ जिससे कोई confusion पैदा ना हो और इसको भी मैं comment से hide कर रहा हूँ और यहां लिखाँ हूँ c a sh इतना मैं लिखुँगा उसके बाद save करूँगा और save करने के बाद मैं इसको टेली के अंदर activate करने जा रहा हूँ डेली में activate करने के बाद अब मैं voucher पर जैसी क्लिक करूँगा यहां मैं payment वाला voucher open करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहां by default cash लिखा हुआ रहा है receipt वाला voucher open करता हूँ तो भी cash लिखा हुआ रहा है तो जो यह field है इसमें मैंने cash set कर दिया है इसलिए यहां cash लिखा हुआ रहा है अब दूसरी field हमारी है vch narration इसके अंदर हमको लिखना है आसान solution तो हम आएंगे टेली developer के अंदर वापस और search करेंगे control j press करेंगे और यहां लिखेंगे vch narration इसको हम open कर लेंगे और ज़्यादा हमें ज़रत नहीं है इसको हम यहां copy कर लेते हैं सबसे पहले और copy करने के बाद यहां paste कर देते हैं इसको edit के लिए has लगा देते हैं और has के बाद हम लिखते हैं set as आसान solution save करेंगे save करने के बाद हम टेली में इसको refresh कर देंगे tdl को अब जैसे हम voucher पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं यहां cash लिखा हुआ रहा है और यहां आसान solution लिखा हुआ आ रहा है payment के अंदर देखेंगे तो payment के अंदर ही same है कोई सबी voucher हम देखेंगे तो आप देख सकते हैं narration तो same आएगी और उपर change हो सकता है जैसे मैं दोबारा sale का voucher खोलूं तो यह field अलग है और लेकिन यह field same है इसलिए यहां आसान solution लिखा हुआ रहा है लेकिन जो payment है उसके अंदर जो fields के नाम है वो exact है इसलिए यह दोनों field हमारी 94 चेंज हो चुकी है तो I hope दोस्तों आपको field के नाम जानकर उनको customize करना आ गया होगा अब आया कि नहीं आया इसका पता करने के लिए मैं आपको एक assignment दे रहा हूँ assignment यह है कि आप tally के अंदर elder के अंदर जाएंगे यहां voucher types दिया वा होता है और यहां sales की मैंने voucher entry कर रखी है और इसके अंदर यह setting कर रखी है अल्रेडी अब problem यह है कि मैं यहां जैसे ही enterprise करूंगा तो यह third वाली line में jump होता है second वाली line में jump नहीं होता है तो आपको करना क्या है second वाली line में jump करवाना है ताकि मैं इसके अंदर changes कर सकूँ तो यह आज का assignment है आपके लिए thank you for watching this video